दोस्तों यदि मैं आपसे कहूँ कि यहाँ का मतलब क्या होता है तो आप कहेंगे तो बहुत छोटी सी बात है, लेकिन यदि मैं आपसे कहूँ मेरे यहाँ का मतलब क्या होता है, मेरे यहाँ, यदि मैं आपसे कहूँ मेरे यहाँ आइएगा, तो फिर आप मेरे यहाँ की अंग्रेजी कैसे बनाएंगे? क्या आप कहेंगे माय हेयर? क्या आप ऐसा कहेंगे? दोस्तों ये आपने ऐसा कहा है तो पूरा गलत हो जाएगा, आप ऐसा नहीं कह सकते हैं, ठीक है, क्योंकि माय के बाद एक एडवर्ब नहीं आ सकता है, आपको उसके बाद एक नाउन रखना होगा, माय के बाद एक नाउन रखा जाता है, ठीक है। तो फिर आप कैसे बोलेंगे? आपको बोलना होगा दोस्तों, आंसर है आपको बोलना होगा माय प्लेस। आप माय प्लेस बोल सकते हैं। यदि आप कहना चाहें मेरे यहाँ आइएगा तो आप कह सकते हैं come to my place, please come to my place, I will come to your place, मैं आपके यहाँ पे आऊँगा, ठीक है। तो यहाँ पे यहाँ का मतलब है प्लेस, यहाँ पे आप प्लेस लगाएं। दोस्तों हमने बहुत सारे वीडियोस में कहा है कि आप ट्रांसलेशन से आपको थोड़ा सा बचना चाहिए। यदि आप एक एक शब्द को ट्रांसलेट करते हैं तो आप फंसने वाले हैं दोस्तों, ठीक है। तो ट्रांसलेशन से थोड़ा बचें, आपको वहाँ अर्थ देखना है, आपको शब्द नहीं देखने हैं दोस्तों। तो आज हम अपने वीडियो में देखने वाले हैं सेंटेंसेस, idioms एंड proverbs. और दोस्तों यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को जरूर subscribe करिएगा, साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें। यदि आप बेल आइकन नहीं दबाते हैं तो हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन आपको नहीं मिलेगी और ये पूरा पूरा फ्री है दोस्तों, कोई चार्ज नहीं लगने वाला, ठीक है। चलिए तो देखते हैं और भी बहुत सारे सेंटेंस जो बहुत काम के हैं। दोस्तों दूसरा सेंटेंस है हमारा I give you my word. I give you my word, तो इसका मतलब ये नहीं कि मैं आपको अपने शब्द देता हूँ, इसका मतलब है मैं आपको अपनी जुबान देता हूँ। जुबान देता हूँ मतलब जुबान निकाल के नहीं देता हूँ आपको, ठीक है। इसका मतलब मैं बात पक्की कर रहा हूँ कि ऐसा होने वाला है, मैं करने वाला हूँ, मैं करूँगा उस काम को, ठीक है। I give you my word मतलब मैं आपको अपनी जुबान देता हूँ, ठीक है। हिंदी में हम कहते हैं जुबान देना, अंग्रेजी में कहते हैं give you my word, give word मतलब जुबान देना, ठीक है। तो I give you my word, आप यदि मेहनत करते हैं तो आप अंग्रेजी जरूर सीखेंगे, I give you my word, ठीक है। दोस्तों दूसरा सेंटेंस है हमारा I will move heaven and earth, मैं हेवन और अर्थ हिला दूंगा, ठीक है। मूव हेवन एंड अर्थ, इसका मतलब है कि मैं ज़मीन आसमान ही कर दूंगा। इसका मतलब ये नहीं कि मैं एक दाना हूँ और मैं you know सब, ऐसा कुछ नहीं है। इसका मतलब है मैं ज़मीन आसमान एक कर दूंगा। I will move heaven and earth, मैं स्वर्ग और धरती हिला दूंगा, मतलब बहुत मेहनत करूंगा, बहुत मेहनत करूंगा और जो जिस काम को मैंने निश्चित किया है वो काम मैं करके रहूंगा, ठीक है। तो I will move heaven and earth. तो I hope दोस्तों आप इस सेंटेंस को समझ गए होंगे। अगले सेंटेंस की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों। अगला सेंटेंस है do give it a thought. Do give it a thought, do give देना जरूर। यहाँ दोस्तों हमने डू के बाद एक और वर्ब रख दी है डू गिव।
तो डू गिव का, देखिए दो क्रिया एक साथ आई हैं, तो पहली क्रिया यहाँ जो डू रखी है वो जोर देने के लिए रखी गई है, किसी बात पे जोर देने के लिए, ठीक है। तो किस बात पे हम जोर दे रहे हैं? गिव पर। डू गिव, देना जरूर, ठीक है। Do give it a thought, इस पर एक विचार जरूर देना। इस पर विचार देना मतलब इसके बारे में आप सोचिएगा जरूर, ठीक है। कोई भी ऐसी बात हमने कही है, सलाह दी है, तो हमने आपसे कहा कि इस बारे में आप जरूर विचार कीजिएगा, जरूर सोचिएगा, ठीक है। तो इस बारे में सोचिएगा जरूर। Do give it a thought, ये बहुत ही अच्छा सेंटेंस है दोस्तों। और हाँ, यदि आप न्यू लर्नर हैं तो हो सकता है इसे आप एक बार में ना बोल बोल पाएँ, आप इसकी प्रैक्टिस करिएगा। आप चाहें तो कोशिश भी कर लें, आई होप आपने कोशिश कर भी ली होगी, ठीक है। तो यदि आप न्यू लर्नर हैं तो आपको थोड़ा प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। Do give it a thought, ठीक है दोस्तों। तो अगला सेंटेंस है हमारा, she burst into tears. She burst, वो फूट पड़ी, you know, she burst into tears, you know, वो आंसू में फूट पड़ी, मतलब उसके वो रो पड़ी बहुत ज़्यादा जोर से, you know, उसके आंसू उसको आ गए, you know, फूट फूट के रो पड़ना। तो फूट के रो पड़ना मतलब फूट फूट के रो पड़ना, burst into tears, you know. तो आई होप आप इस सेंटेंस को समझ गए होंगे, इस कहावत को समझ गए होंगे। टू बर्स्ट इनटू टीयर्स मतलब फूट फूट कर रो पड़ना। दोस्तों अगले सेंटेंस की तरफ बढ़ते हैं। आह इकट्ठा करना, to heave a sigh of relief मतलब राहत की सांस लेना। ना कोई काम आप करने वाले थे, बहुत मेहनत लगी और अंत में आपने सफलता पा ली, तो आप क्या करेंगे, आप राहत की सांस लेंगे थोड़ा सा, ठीक है। तो राहत की सांस लेने को बोलते हैं अंग्रेजी में to heave a sigh of relief. After learning English I heaved a sigh of relief, मैंने राहत की सांस ली, ठीक है। After doing this work completely I heaved a sigh of relief, इस काम को पूरी तरह से करने के बाद मैंने राहत की सांस ली। तो दोस्तों आई होप इस सेंटेंस को भी आप समझ गए होंगे। अगले सेंटेंस की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों। अगला सेंटेंस है much cry and little wool. Much cry, बहुत सारा शोर शराबा हो रहा था, ठीक है, लेकिन जब ऊन लेकर आए तो बहुत थोड़ा था, मतलब कि एक गरड़िया एक भेड़ को पकड़ के ले गया और बहुत आवाज़ें आ रही थी अंदर से, ऐसा लगा बहुत सारा ऊन आएगा, लेकिन जब वो लेकर आया तो थोड़ा सा ऊन था। तो एक कहावत हमने कही, much cry and little wool. शोर शराबा तो बहुत था लेकिन जब देखा तो थोड़ा सा था, मतलब ऊंची दुकान फीके पकवान। किसी चीज़ के बारे में आपने सुना बहुत होगा, ठीक है, लेकिन जब आपने उसको देखा, उसका यूज़ किया, तो फिर आपको लगा कि you know ऊंची दुकान फीके पकवान, you know, much cry and little wool. I hope दोस्तों आप समझ पा रहे होंगे। मच क्राई बहुत सारा शोर शराबा, एंड लिटिल वूल और थोड़ा सा वूल, you know, तो ऊंची दुकान फीके पकवान, खोदा पहाड़ निकली चुईया, इस प्रकार से भी आप कह सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट सेंटेंस है blood is thicker than water. Blood is thicker तो खून गाढ़ा होता है, blood is thicker than water, खून पानी से गाढ़ा होता है। इसका मतलब ये नहीं कि आप उस दोनों को चेक कर रहे हैं कि खून और पानी, you know, ऐसा कुछ नहीं है। ब्लड इज थिकर मतलब जो खून होता है गाढ़ा होता है पानी से, इसका मतलब खून खून होता है, पानी पानी होता है, ठीक है। मतलब जो अपने होते हैं, अपनों को दर्द होने से आपको दर्द जरूर होगा, ठीक है, परेशानी होगी। हो सकता है पराये को मुसीबत में देख के आपको उतना दुख ना हो, उतना दर्द ना हो, लेकिन अपनों को देख के आपसे रहा नहीं जाएगा, ठीक है। तो blood is thicker than water मतलब खून ज़्यादा गाढ़ा होता है पानी से, तो खून खून होता है, पानी पानी होता है। आई होप दोस्तों आप समझ पा रहे होंगे, blood is thicker than water, ठीक है दोस्तों। अगले सेंटेंस तरफ बढ़ते हैं। अगला इडियम है दोस्तों, अगली कहावत है, अगली प्रोवर्ब है एक्चुअली। तो अगली प्रोवर्ब है might is always right. Might is always right, आपने सुना होगा mighty Raju, you know mighty Raju मतलब ताकतवर राजू। तो माइट मतलब होता है ताकत, तो माइट इज ऑलवेज राइट, ताकत हमेशा सही होती है। यदि हमारे पास शक्ति है तो हमें अपनी बात को मनवाना नहीं पड़ेगा और बात हमारी you know लोगों के द्वारा मान ली जाएगी कई ऐसी सिचुएशंस में। तो माइट इज़ ऑलवेज राइट मतलब कि जिसकी लाठी उसकी भैंस, ठीक है। तो माइट इज़ ऑलवेज राइट मतलब ताकत हमेशा सही होती है। और हाँ, एक और कहावत है the boss is always right, इसी के जैसी है, सेम है। माइट की जगह आप द बॉस रख सकते हैं, the boss is always right, ये आपने सुना होगा, ठीक है। The boss is always right या फिर माइट इज ऑलवेज राइट, जिसकी लाठी उसकी भैंस। दोस्तों अगली कहावत है it is never too late to mend. It is never too late to mend. कभी इतनी देर नहीं होती है कि आप सुधार ना कर सको, कभी इतनी देर नहीं होती है कि आप किसी चीज़ को सीख ना सको, ठीक है। It is never too late to mend, never too late, too मतलब बहुत ज़्यादा, कभी इतनी देर नहीं होती है कि आप उसको सुधार ना सको। तो it is never too late to mend, जब जागो तभी सवेरा। I hope दोस्तों आप समझ गए होंगे, बहुत ही आसान सी कहावत है। मेंड का मतलब होता है सुधारना, ठीक है, सुधारना। तो it is never too late to mend, जब जागो तभी सवेरा। दोस्तों आई होप आपको ये सेंटेंस अच्छे लगे होंगे। दोस्तों इनकी लिस्ट जरूर बनाएं, पिछले वीडियोस भी हमने idioms बनाए हुए हैं, idioms proverbs and phrase बनाए हुए हैं। आप चाहें तो उनके सेंटेंस भी ले लें और एक रजिस्टर मेंटेन करें और इन सेंटेंस को सारे idioms proverbs phrase को एक साथ लिख लें दोस्तों। और उनको जब भी आप खाली हों, जब भी आपको मूड फ्रेश करना हो तो इन्हें देख के इनको एक दो बार दोहरा लें। और हमारा दावा है दोस्तों, यदि आप कई दिन तक ऐसा करते हैं तो आपको अलग से याद नहीं करना होगा, ये ऑटोमेटिकली आपको याद हो जाएंगे। और हाँ दोस्तों, इस वीडियो को आप बार बार ज़रूर देखें, क्योंकि जो हम बोलते हैं तो बोलने से भी आपको याद हो जाएगा। जिस प्रकार से गाने सुन सुन के आपको ऑटोमेटिकली याद हो जाते हैं, उसी प्रकार इस वीडियो को जब आप बार बार देखेंगे तो हमारे द्वारा बोले गए idioms आपको ऑटोमेटिकली याद हो जाएंगे। दोस्तों अंत में जरूर बताइएगा कि हमारा वीडियो कैसा लगा है, कमेंट करके जरूर बताइएगा। कुछ पूछना तो आप पूछ भी सकते हैं, ठीक है। और हाँ दोस्तों, like share जरूर करें। यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को जरूर subscribe करें, बेल आइकन दबाना ना भूलें। यदि आप बेल आइकन नहीं दबाते हैं तो आपको हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन नहीं मिलेगी। सो दोस्तों, अभी तक हमारे वीडियो को देखने के लिए आपका हृदय से बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you very much. Jay Hind, Vande Mataram.